S P G सुरक्षा हटने के बाद CONGRESS महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा की सुरक्षा में सेंध का मामला सामने आया है। उनके घर में एक संदिग्ध गाड़ी जो है वो घुस जाती है जिसमें कई लोग सवार होते हैं। जानकारी जो मिली है उसके मुताबिक प्रियंका गांधी वाड्रा के आवास के भीतर तीन महिला और तीन पुरुष एक बच्चे के साथ घुस आए थे। जब वो गाड़ी से उतरे तो प्रियंका गांधी उनसे मिली और पूछा कि आखिर वो कहां से आ रहे हैं। इसके जवाब में उन्होंने कहा कि वो प्रियंका गांधी के फैन हैं और उनसे मिलने के लिए आए हैं। इसके बाद प्रियंका गांधी ने उन लोगों को चाय नाश्ता करवाकर रवाना किया। बताया जा रहा है कि प्रियंका गांधी उस वक्त एक अहम बैठक में थी। प्रियंका गांधी के दफ्तर में आई जी सी आर पी एफ को एक चिट्ठी लिखी गई है, सुरक्षा में ढील होने का ब्यौरा दिया गया है। इसके बाद सी आर पी एफ और delhi पुलिस ने प्रियंका गांधी की सुरक्षा में चूक का ठीकरा जो है एक दूसरे पर फोड़ना शुरू कर दिया। सी आर पी एफ ने अपनी दलील में कहा है कि एक्सेस का जिम्मा जो है delhi पुलिस का है। वहीं delhi पुलिस का कहना है कि उनको किसी ने गेट खोलने का ग्रीन सिग्नल नहीं दिया था, तभी उन्होंने ग्रीन सिग्नल किसी ने दिया था तभी दरवाजा खोला गया। सी आर पी एफ सूत्रों के मुताबिक यह घटना छब्बीस नवंबर को करीब दो बजे घटी है। इस बारे में पूरी जानकारी जुटाई जा रही है। वहीं गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा है कि अभी इस घटना के बारे में पूरी जानकारी हमें नहीं मिल पाई है कि आखिरकार किसने ग्रीन सिग्नल दिया, कैसे गेट खोला गया, कैसे गाड़ी जो है वो अंदर कैंपस में जा पहुंची, इसकी विस्तृत जानकारी ली जा रही है, ये कहना है गृह राज्य मंत्री का। आपको बता दें कि हाल ही में मोदी सरकार ने गांधी परिवार की एस पी जी सुरक्षा वापस ले ली है। उनकी जगह सी आर पी एफ के जवान अब सुरक्षा का जिम्मा जो है वो संभाल रहे हैं। लगातार दूसरी बार सुरक्षा में सेंध लगी है प्रियंका गांधी वाड्रा की और तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से गाड़ी में एक परिवार जो है वो सवार होता है और वो अंदर कैंपस तक चले जाता है। अब delhi पुलिस और सी आर पी एफ आमने सामने एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ा जा रहा है कि जिम्मेदारी जो है वो कहीं ना कहीं एक्सेस की वो हमारी नहीं बनती, delhi पुलिस की बनती है। delhi पुलिस का कहना है कि गेट पर ग्रीन सिग्नल दिया गया, गाड़ी को अंदर आने की बात कही गई, किसने सिग्नल दिया है, क्या कुछ हुआ उस वक्त, फिलहाल पूरी डिटेल्स नहीं मिल पाई है। पूरी जानकारी जुटाई जा रही है कि आखिरकार एक गाड़ी कैसे अंदर चली जाती है बिना परमिशन के।
नहीं मालूम भाई, आप बोले तो मैं बात करता हूँ अभी पुलिस वालों। बिल्कुल नहीं है, मैं अभी अंदर हूँ ना, मैं अंदर नहीं, मैं अभी जा रहा हूँ, बात बात करेंगे, मुझे नहीं मालूम। I don't know all these things. Just now I coming from Lok Sabha, I will discuss with my officers.